Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, न्यू प्रैक्टिस का ये पैंतालीसवां वीडियो है। जैसा कि मैं all physical education competition exam के लिए डेली बेसिस प्रैक्टिस करा रही हूँ। जैसा कि दोस्तों डेली बेसिस प्रैक्टिस करते रहेंगे तो जो भी वैकेंसीज आए आएगी उसमें आपका स्थान रहेगा। एंड आप सोचेंगे कि जस्ट वैकेंसी आए, जस्ट तैयारी करें, तो वहाँ पे संभव नहीं हो पाता है, आप नहीं हो पाता सिलेक्शन। तो डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो ज़रूर सफलता मिलेगी। तो BPSC T R E four, U P T G T P G T, U P L T grade, M P main exam work two three का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली बेसिस मेरे साथ जुड़े रहिए। तो जैसा कि दोस्तों ये आपका जो सीरीज़ था समाप्त होता है आज पैंतालीसवां वीडियो के साथ। अब फिर मैं कल से आपको अगले सेशन से शुरुआत करूँगी जो यूथ कंपटीशन का जो प्रैक्टिस बच गया था, खेल मनोविज्ञान तक हुआ था, उसके बाद से मैं शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान से स्टार्ट करूँगी कल से वीडियो। तो डेली बेसिस से विजिट करते रहिए। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस के तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्न में से किसका निर्माण हमारे शरीर में नहीं होता? Which are the following is not produced in our body. तो दोस्तों प्रोटीन का निर्माण, एंजाइम का निर्माण, हार्मोन का निर्माण हमारे बॉडी में होता है, बट विटामिन ए यानी कि विटामिनों का निर्माण नहीं होता है। ठीक है, ये बाहर से हमको लेने पड़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्न में से कौन मानव गुर्दे यानी कि किडनी का सामान्य कार्य नहीं है? Which are the following not normal function of human kidney. तो दोस्तों जो है रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण करता है, control water, control in the blood, urea को छान कर बाहर निकालता है, ठीक है, filtering out of out urea, कई हार्मोन का स्रावण करता है, secretion of several hormone, but रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण नहीं करता, क्योंकि रक्त में शर्करा की मात्रा को नियंत्रण जो है इंसुलिन करता है, याद रखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, आंख के रेटिना की परंपरागत कैमरा की निम्न में से किस भाग से तुलना की जा सकती है? तो दोस्तों इसकी तुलना फिल्म से की जा सकती है। कैसे की जा सकती है कि आंख के रेटिना की परंपरागत कैमरे की तुलना फिल्म भाग से की जा सकती है। रेटिना नेत्र की भीतरी तंत्रिका स्तर है, यहीं पे दोस्तों वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। यह अनेक परतों का बना होता है जिनकी रचना तंतुओं, तंत्रिका कोशिकाओं, शल्काओं और शंकुओं से होता है। इसमें जो प्रकार की सेल्स होती हैं, रोड सेल और कोन सेल। रोड सेल जो है मंद प्रकाश में वस्तुओं को पहचानने में मदद करता है, यानी कि अंधेरे और प्रकाश का ज्ञान कराता है, रात में एक्टिव रहता है अंधेरे में। और इसके विपरीत जो है कोन सेल जो होता है वह तीव्र प्रकाश में वस्तुओं के रंगों को बताती है कि ये वस्तु किस रंग का है।
क्वेश्चन नंबर चार है, बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए। तो बीएमडी जिसका फुल फॉर्म होता है बोन मिनरल डेंसिटी, इसमें जो होता है रो, इस रोग में अस्थि में खनिज घनत्व कम हो जाता है। तो बीएमडी एक परीक्षण का तकनीक है। तो बीएमडी परीक्षण में किसका पहचान करने के लिए किया जाता है? तो यह ऑस्टियोपोरोसिस, ऑप्शन नंबर सी है ऑस्टियोपोरोसिस, जो विटामिन डी की कमी से हो जाता है, कैल्शियम की कमी से। तो ऑस्टियोपोरोसिस रोग ना, रोग की जांच करने के लिए बीएमडी परीक्षण किया जाता है। और शरीर की हड्डियों में क्षरण प्रारंभ होने की समस्या को ही हम ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। इस रोग में रोग में अस्थि में खनिज घनत्व कम हो जाता है। तो बीएमडी का फुल फॉर्म है बोन मिनरल डेंसिटी, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, एमनियोसेंटोसिस एक तरीका है जो बताता है। तो दोस्तों एमनियोसेंटेसिस के द्वारा भ्रूण के लिंग को पता चलता है। जब माँ के पेट में जो बच्चा होता है तो उसमें हम इसी जांच के द्वारा पता लगाते हैं कि वो लड़का है या लड़की, लोग जो भ्रूण की जांच करवाते हैं तो इसी से पता चलता है। यानी गर्भवती महिलाओं में प्रसव की जाने वाली एमनियोसेंटेसिस जांच परीक्षा द्वारा डाउन सिंड्रोम और गुणसूत्र विषमता की जांच की साथ की जाती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें से कौन स्कर्वी रोग के इलाज में उपयोगी है? तो आप सबको पता है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है आंवला, तो ये आपका स्कर्वी रोग के इलाज में सहयोगी है। विटामिन सी को हम एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं, वैज्ञानिक नाम। और ये विभिन्न प्रकार के खट्टे फलों में हम साइट्रिक अम्ल इसको बोलते हैं, जैसे नींबू, संतरा, आंवला इत्यादि पाया जाता है, जो कि जल में घुलनशील विटामिन होता है। जल में घुलनशील विटामिन विटामिन बी, सी और एच होता है। धातुओं के डेंटिन के निर्माण में, कोलेजन तंतुओं इत्यादि के निर्माण में कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर सात है, फंक ने निम्न में से किसका आविष्कार किया था? दोस्तों विटामिन के आविष्कार किसने किया था आप सबको पता है, मैंने बताया है अच्छे से। विटामिन के आविष्कार 1911 में फंक ने किया था। विटामिन शब्द का प्रयोग और इसका नामकरण अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार इन्होंने A B C D E के किया। और मानव शरीर में इस कार्बनिक पदार्थ की आवश्यकता कम मात्रा में होती है। विटामिन खाद्य पदार्थों से प्राप्त होती है, इनकी कमी से कुछ रोग हो जाते हैं। विभिन्न विटामिन विभिन्न उपापचयी क्रियाओं यानी कि मेटाबॉलिज्म एक्टिविटीज को सुचारू रूप से रखते हैं। वाटर सोल्यूबल विटामिन में बी, सी और एच होता है और फैट सोल्यूबल विटामिन में ए, डी, ई के आपका होता है।
क्वेश्चन नंबर आठ है, आपको सही मिलान करना है। तो यहाँ पे देखना है आपको कि प्लेग जो है किससे फैलता है। प्लेग जो है पास्चुरेला पेस्टिस बैक्टीरिया से फैलता है, तो ए का आपका फोर हो गया। एड्स जो है वो विषाणु एच आई वी वायरस से फैलता है, ठीक है, बी का थ्री हो गया। गंजापन जो है, बडनेस जो है वो कवक यानी फंगल से फैलता है, तो सी का टू हो गया। मलेरिया आपको पता है कि प्रोटोजोआ प्लाज्मोडियम परजीवी से फैलता है और मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से, तो डी का वन हो गया। तो फोर थ्री टू वन, चार दो तीन, चार तीन दो एक कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, यहाँ पे भी आपको मिलान करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एस्बेस्टॉस धूल, धूल से ही आप समझ सकते हैं यह हमारे फेफड़ों को प्रभावित करेगा, तो ए का थ्री हो जाएगा। सीसा जो है हमारे मस्तिष्क को प्रभावित करता है, तो बी का वन हो जाएगा। पारा हमारे उदर यानी पेट को प्रभावित करता है, तो डी सी का टू हो जाएगा। कार्बन जो है रक्त धाराओं को प्रभावित करता है, डी का फोर हो जाएगा। तो, तो तीन एक दो चार, तीन एक दो चार आपका ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर दस है, डेंगू बुखार में मानव शरीर के निम्न में से किसकी कमी हो जाती है? तो दोस्तों डेंगू वायरस के द्वारा फैलता है और मच्छर के काटने से, एडिज एजिप्टी मच्छर के काटने से। और मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के द्वारा फैलता है, प्लाज्मोडियम पटेजोआ उसके परजीवी होता है और मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से। और जो मलेरिया होता है उसमें आरबीसी खत्म हो जाता है, जो आरबीसी को नुकसान पहुंचता है। और जो डेंगू बुखार होता है इसमें प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एम आर आई निम्न में से क्या है? तो एम आर आई का फुल फॉर्म होता है magnetic resonance imaging. Magnetic resonance imaging यह एक प्रकार की तकनीक है जिससे रोगों के कारणों की सूक्ष्म जांच की जाती है। क्वेश्चन नंबर बारह है, प्रोटीन की प्रचुरता वाले खाद्य पदार्थों में उपस्थित अमीनो अम्ल टायरोसिन के बारे में निम्न में से कथनों में से कौन एक सही नहीं है? तो, तो दोस्तों जैसा कि टायरोसिन यह है जो गैर आवश्यक नॉन एसेंशियल जो है अमीनो एसिड्स है। जैसे कि आप जानते हैं जो प्रोटीन जो है हमारे शरीर की वृद्धि और विकास और टूट फूट की मरम्मत करता है, पुनर्निर्माण में कार्य करता है। तो हमारे शरीर में कुल बीस से बाईस अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं, जिसको दो भागों में बताया गया है। जैसे कि आपका जो इसेंशियल यानी आवश्यक अमीनो एसिड्स है, अमीनो अम्ल है, वो हमारे भोजन से प्राप्त होते हैं, जो नौ की संख्या में होते हैं। जो नॉन एसेंशियल होते हैं, अनावश्यक होते हैं, वो शरीर स्वयं निर्माण करता है, वो तेरह होते हैं। तो जो हमारा आवश्यक अमीनो अम्ल है वो उसी के अंतर्गत नौ आते हैं, जैसे कि leucine, isoleucine, lysine, methionine, phenylalanine, threonine, valine, tryptophan, histidine. उसके अलावा सभी जो है नॉन एसेंशियल हैं। तो जो हमारा टायरोसिन है गैर आवश्यक यानी नॉन एसेंशियल अमीनो अम्ल है।
तो ये क्या करता है? शरीर में उपस्थित अन्य अमीनो अम्ल फिनाइलानिन से बनता है। यह अनेक महत्वपूर्ण मस्तिष्क रसायनों, न्यूरोट्रांसमीटर्स का निर्माण करता है। ये स्नायु कोशिकाओं का संप्रेषण करते हैं तथा भावनात्मक एवं पर्यावरणीय दबावों का सामना करने में सहायक होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है कौन सा सही नहीं है, तो यहाँ पे हम देखते हैं ए है, यह ऊर्जा के स्तर को बनाने में सहायक करता है। तो टायरोसिन जो है हमारे बॉडी में ऊर्जा के स्तर को बनाने में सहायता करता है, सही है। एंड बी है, यह भावनात्मक और पर्यावरणीय दबाव का सामना कर सकता है, ये भी सही है। यह उदासी से लड़ सकता है, ये भी सही है। बट सही कौन नहीं है, यह बुढ़ापे के लिए उत्तरदायी मुक्त मुल्कों के विरुद्ध रक्षा करता है, ये आपका सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है वह क्या होता है? तो दोस्तों प्रोटीन की कमी से हमारे बॉडी में मरास्मस और एक और रोग होता है दोस्तों, जब पे नहीं आ रहा है, हाँ क्वाशियोरकर मरास्मस रोग होता है, ठीक है। मरास्मस जो है लंबे समय तक भूखा रहने से होता है, जिसमें पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि कृष्णा पुनिया का संबंध है। तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कृष्णा पुनिया का संबंध चक्का फेंक यानी कि तस्तरी फेंक से है, डिस्कस थ्रो से। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, लिम्बाराम का संबंध है। तो दोस्तों लिम्बाराम का संबंध तीरंदाजी यानी कि आर्चरी से है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सोनाक्षी राठौर का संबंध है। सोनाक्षी राठौर का संबंध जो है शतरंज यानी कि चेस से है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, पिंग पोंग संबंधित है। तो ये टेबल टेनिस का पुराना नाम है पिंग पोंग। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ए सी ई का संबंध है। तो ए सी ई का संबंध आप सबको पता है लॉन टेनिस से है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों, सेरेब्रल पॉलिसी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सेरेब्रल पॉलिसी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो समानतः पाया जाता है। तो दोस्तों ये समानतः छोटे बच्चों में पाया जाता है सेरेब्रल पॉलिसी। यह एक प्रकार के मानसिक रुग्णता से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बीस है, बायोलॉजिकल रिफरेंसिंग एक आधुनिक शल्य तकनीक है जिसके द्वारा उपचार करते हैं। तो दोस्तों बायोलॉजिकल रिफरेंसिंग जो है आधुनिक तकनीक है, इसके द्वारा घुटनों की जोड़ों का उपचार किया जाता है। घुटनों की जोड़ों का उपचार किया जाता है बायोलॉजिकल रिफरेंसिंग विधि से। इसका विकास 1980-90 के दशक में किया गया था।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, अस्पताल के निम्न में से किस विभाग में कैथ लैब होगी? तो दोस्तों कैथ लैब जो है कार्डियोलॉजी विभाग में होगा, कार्डियोलॉजी विभाग में। इस स्थान पर रोगियों की हृदय से संबंधी बीमारी की जांच की जाती है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, कोरोनरी धमनी, जैसे कि आप जानते हैं कोरोनरी धमनी जो है महाधमनी से निकलने वाली प्रथम शाखा होती है जो हमारे हृदय की मांसपेशियों को रक्त पहुंचाती है। तो हृदय धमनी बाईपास सर्जरी में जो हृदय कोरोनरी धमनी में कुछ विकार आ जाता है तो उसको सर्जरी होती है, तो बाईपास सर्जरी में जो रक्त वाहिका ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती है वह कौन सी होती है? तो वह होती है आपकी पैर से ली गई सीरा रक्तवाहिना वाहिका ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती है, तो पैर से ली गई सीरा। क्वेश्चन नंबर तेईस है, निम्न में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि तथा दांतों के निर्माण और मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है? Which of the following nutrients is not essential for the formation and strength of bone and teeth. तो दोस्तों हाथों, सॉरी दोस्तों, अस्थियों दांतों के निर्माण मजबूती के लिए आपको कैल्शियम, फास्फोरस, फ्लोरीन आवश्यक होता है, बट आयोडीन नहीं होता है। आयोडीन जो है हमारे शरीर में जल संतुलन को बनाए रखता है, वृद्धि विकास के लिए आवश्यक होता है एंड इसकी कमी से घेंघा यानी गोइटर रोग हो जाता है। ये हमारे जो थायरॉक्सिन हार्मोन के स्रावण में सहायता करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, कोलेकैल्सीफेरॉल रासायनिक यौगिक सामान्य नाम है। तो दोस्तों cholecalciferol A vitamin calciferol, ये विटामिन डी का रासायनिक नाम है, ठीक है, विटामिन डी का रासायनिक नाम है। जैसे कि विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं, बी को थायमिन, सी को एस्कॉर्बिक अम्ल, डी को कैल्सीफेरॉल, ई को टेकोफेरॉल, के को फिलोक्विनोन, एच को बायोटिन। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, जब डॉक्टर किसी को कहता है कि उसे टेट्राप्लेजिया हो गया है तो उसका आशय होता है कि उसे पक्षाघात हो गया है, पक्षाघात यानी पैरालिसिस हो गया है। तो इससे पता चलता है कि उसके दोनों, दोनों हाथ और पैरों पर, पैरों का पैरालिसिस हो गया है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अभिजीत गुप्ता का संबंध है। तो अभिजीत गुप्ता जो है वो शतरंज यानी कि चेस के प्लेयर हैं।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, पैन हेलेनिक उत्सव संबंधित है। तो दोस्तों पेन हेलेनिक जो है वो एथेंस से संबंधित है। पेन हेलेनिक जो है एथेंस से संबंधित है। जैसा कि एथेंस यानी कि पूर्व एथेंस काल में राष्ट्रीय खेल समारोह का आयोजन किया जाता था, जिन्हें अखिल यवन या पैन हेलेनिक समारोह कहा जाता था, जिसके अंतर्गत ओलंपिक, पीथियन, इस्थिमियन, निमियन चार खेल समारोह होते थे। इसमें से ओलंपिक जो है ओलंपस पर्वत के मैदान पर जीएस देवता के यानी आकाश देवता के श्रद्धांजलि के लिए होता था। जो पीथियन खेल है वह डेल्फी पर्वत के मैदान पर अपोलो यानी सूर्य देवता की श्रद्धांजलि के लिए होता था। इस्थमियन खेल जो है कोरिंथ नामक स्थान पर समुद्र देवता यानी पोसिडियन के सम्मान में होता था। और जो निमियन खेल है आर्गेलेज नामक स्थान पर जीएस देवता के सम्मान में होता था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, फिर से वही क्वेश्चन है, पिथियंस खेलों का संबंध है, अभी जस्ट बताइए, एथेंस से है, एथेंस काल से है पिथियंस खेल, जो डेल्फी पर्वत के मैदान पर अपोलो देवता यानी सूर्य देवता की श्रद्धांजलि में होता था। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, इंदिरा गांधी शारीरिक शिक्षा खेल विज्ञान संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो यह संस्थान आपका नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों ये था आज के सेशन में उनतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में आपको डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय।